साथियों, स्वागत है आपका शुक्ला स्टडी सर्कल पर। मैं अंशु शुक्ला आपका स्वागत करता हूँ। साथियों, अभी तक हमने दो महत्वपूर्ण चैप्टर जैसे पाषाण काल हो गया, सिंधु घाटी सभ्यता हो गया, वैदिक सभ्यता हो गया के क्वेश्चन आंसर लगा लिए हैं। आज हम लोग वैदिक सभ्यता के बाद के दौर को पढ़ेंगे, जिसे हम महाजनपद काल भी कहते हैं। क्या है इस काल की विशेषता, क्या है इससे जुड़े महत्वपूर्ण बिंदु, इन सभी पर हम ध्यान देंगे। सबसे पहले थोड़ा ये समझते हैं कि किस तरह उत्तर वैदिक काल में लोहे की खोज हुई और लोहे की खोज ने आर्थिक प्रगति को अंजाम दिया। जब आर्थिक प्रगति हुई तो सामाजिक प्रगति भी हुई और राजनीतिक प्रगति भी हुई। इसका प्रभाव क्या पड़ा? इसका प्रभाव यह पड़ा, पहले क्या होते थे, छोटे कबीले होते थे, ठीक है। फिर कबीले के बाद जन हुए, जन का आकार जब बड़ा हुआ तो जनपद हुआ, और जब जनपद का आकार बड़ा हुआ तब महाजनपद हुआ। तो आज हम लोग इसी के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला क्वेश्चन ये रहा, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ? ऑप्शन ए चौथी सदी, ऑप्शन बी दूसरी सदी, ऑप्शन सी छठी सदी, ऑप्शन डी पहली सदी। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी छठी सदी। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में आर्थिक प्रगति हुई। जब आर्थिक प्रगति हुई तो सामाजिक प्रगति हुई, सामाजिक प्रगति हुई तो राजनीतिक प्रगति हुई। इसका प्रभाव यह पड़ा कि कबीले से जन हुआ, जन से जनपद और जनपद से महाजनपद। वही लिखा है फैक्ट में भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है। ऑप्शन ए महाभारत में, ऑप्शन बी अंगुत्तर निकाय में, ऑप्शन सी संयुक्त निकाय में, ऑप्शन डी छांदोग्य उपनिषद में। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है। और ये अंगुत्तर निकाय ये किसका है? ये बौद्ध ग्रंथ है। और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में भी सोलह महाजनपदों का उल्लेख है, तो ये भी ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक जो सोलह महाजनपदों में से एक दक्षिण भारत में अवस्थित था? Option A Kamboj, option B Asmaka, option C Avanti, option D Gandhara. तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा?
Option B Asmaka. Asmaka हमारा ये कहाँ था? अस्मक आंध्र प्रदेश में था। इसकी राजधानी क्या है? पोतन या पोटली। और कंबोज ये भारत के बाहर स्थित था। इसकी राजधानी राजपुर या हाटक। और अवंती, अवंती हमारा एमपी में है। और इसकी राजधानी क्या थी? उज्जैन या महिष्मती। उज्जैन जो थी वो उसकी उत्तरी राजधानी थी अवंती की। और अवंती की दक्षिणी राजधानी क्या थी? महिष्मती। और उज्जैन का प्राचीन नाम क्या है? अवंतिका है। और गांधार ये भी भारत के बाहर है, इसकी राजधानी तक्षशिला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। वही है कंबोज ये भारत के बाहर है, इसकी राजधानी राजपुर या हाटक। अस्मक की राजधानी पोतन या पोटली। अवंती की राजधानी उज्जैन या महिष्मती। गांधार की राजधानी तक्षशिला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। किस महाजनपद के नाम की चर्चा महाभारत में हुई है? Option A Malla, option B Vatsa, option C Kuru, option D Panchal. तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी कुरु। कुरु की चर्चा जो है वो महाभारत में मिलती है। अच्छा, मल्ल की राजधानी क्या है? कुशीनगर। वर्तमान में ये कहाँ है? देवरिया। यहीं पर इस बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था, यानी कि बुद्ध की डेथ यहीं हुई थी। और वत्स की राजधानी क्या है? कौशाम्बी। वर्तमान में ये कहाँ स्थित है? प्रयागराज में। कुरु की राजधानी क्या है? इंद्रप्रस्थ। इंद्रप्रस्थ कहाँ है? दिल्ली में। और पांचाल की राजधानी क्या है? अहिच्छत्र। ये सारे जो महाजनपद हैं ये सभी उत्तर प्रदेश में हैं। और इसके जो अन्य उत्तर प्रदेश में जनपद हैं उनको आइए देखते हैं। जैसे सूरसेन, मथुरा, चेदी की राजधानी शक्तिमती, काशी, वाराणसी, कौशल, श्रावस्ती या साकेत। श्रावस्ती का जो नगर विन्यास है वह अर्धचंद्राकार है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, नोट कर लेना आप लोग इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। निम्न में से सोलह महाजनपदों में से बिहार में अवस्थित है। Option A Magadh, option B Anga, option C Vajji, option D उपरोक्त सभी। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। ये सारे महाजनपद जो हैं वह बिहार में ही स्थित हैं। अच्छा, मगध, मगध की राजधानी क्या है? राजगृह। इसको किसने बनाया था? बिंबिसार ने। और अगर क्वेश्चन आए मगध पर सबसे प्राचीन राजधानी कौन सी है तो वो हो जाती है गिरिब्रज।
देखो, मगध की राजधानी राजगृह, अंग की राजधानी चंपा, वज्जी की राजधानी वैशाली। छठी शताब्दी में सबसे शक्तिशाली नगर राज्य मगध था। सोलह महाजनपदों में से मगध सबसे शक्तिशाली था और मगध पर सबसे प्राचीन राजवंश की स्थापना बृहद्रथ ने की। इसकी राजधानी बृहद्रथ ने क्या बनाई? गिरिव्रज। अगर क्वेश्चन आए मगध पर सबसे प्राचीन राजवंश की राजधानी, तो क्या आंसर होगा? गिरिव्रज। अगर सिर्फ ऐसे ही आए कि मगध की राजधानी क्या है, तो आप क्या लगाएंगे? राजगृह। फिर बिंबिसार ने मगध साम्राज्य में हर्यक वंश की स्थापना की और अपनी राजधानी राजगृह को बनाया। अंग की राजधानी चंपा, वज्जी की राजधानी वैशाली या लिच्छवी भी हम बोलते हैं। ये प्रथम गणतंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित था। इसको आप मत्स्य कर लो आप लोग, ये मत्स्य, मत्स्य महाजनपद स्थित था। ऑप्शन ए पश्चिमी Uttar Pradesh, option B Rajasthan, option C Bundelkhand, option D Rohilkhand. तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? Option B Rajasthan. Next question पे बढ़ते हैं। सुमेल कीजिए, एक तरफ राजा दिए हुए हैं और एक तरफ राज्य दिए हुए हैं। प्रगोत, मगध, उदयन, वत्स, प्रसेनचित, अवंती, अजातशत्रु, कौशल। तो क्या होगा इसका आंसर बताइए आप लोग। ऑप्शन ए होगा, ए का वन, बी का फोर, सी का सेकंड या डी का थर्ड। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। देखो ए का होगा थर्ड और बी का क्या होगा सेकंड और सी का क्या होगा फोर्थ और डी का क्या होगा वन। ठीक है, ये है पूरा क्वेश्चन आ नहीं रहा है स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ऑप्शन सी, मगध पर शासन करने वाले वंशों को क्रम से लगाइए। ऑप्शन ए यानी मगध पर किन किन वंशों ने शासन किया है उनको क्रम से लगाना है। हर्यक वंश ने पहले किया है, शिशुनाग वंश ने, मौर्य वंश ने, नंद वंश ने। ऑप्शन बी में नाग वंश, हर्यक वंश, नंद वंश, मौर्य वंश। ऑप्शन सी मौर्य वंश, हर्यक वंश, नंद वंश, शिशुनाग वंश। ऑप्शन डी हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा।
मगध पर किन किन लोगों ने शासन किया, उन वंशों का क्रम से लगाना है। तो इसमें हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी। सबसे पहले हर्यक वंश, फिर शिशुनाग वंश, फिर नंद वंश, फिर मौर्य वंश। अच्छा, हर्यक वंश के संस्थापक कौन थे? बिंबिसार। हर्यक वंश का अंतिम शासक कौन था? नागदासक। क्वेश्चन इस तरीके से भी बना के पूछ लिया जाता है कि पहला कौन है और आखिरी कौन है। अच्छा, शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन है? शिशुनाग। और शिशुनाग वंश का अंतिम शासक कौन है? नंदीवर्धन। नंद वंश का संस्थापक कौन है? महापद्म नंद। नंद वंश का अंतिम शासक कौन है? धननंद। मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये सब वही लिखा हुआ है। हर्यक वंश के शासकों में निम्न में से कौन सा नहीं है? मतलब हर्यक वंश के जो शासक थे उनमें से इनमें कौन सा नहीं है? तो बताइए। ऑप्शन ए बिंबिसार नहीं है, ऑप्शन बी अजातशत्रु नहीं है, ऑप्शन सी उदयन नहीं है, ऑप्शन डी शिशुनाग नहीं है। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी शिशुनाग हर्यक वंश का नहीं है। शिशुनाग किस वंश का है? ये शिशुनाग वंश का है। और बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन ये सभी हर्यक वंश के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। चलो व्याख्या देख लो क्या है। बिंबिसार बौद्ध धर्म का अनुयायी था। ब्रह्मदत्त को हराकर अंग और अवंती को अपने राज्य में इसने मिला लिया था। अंग और अवंती को अपने राज्य में मिला लिया था। इसकी राजधानी राजगृह और राजवैद्य जीवक। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि जीवक किसका राज्य वैद्य था? तो क्या बताओगे आप लोग? बिंबिसार। अवंती के राजा प्रबोध जब पांडु रोग से ग्रसित थे तब इसने जीवक को यहाँ भेजा था और बुद्ध के पास भी भेजा था इसने जीवक को। अजातशत्रु, इसका उपनाम कुणिक, ये जैन धर्म का अनुयायी था। पहली बौद्ध संगीति अजातशत्रु के समय हुई थी और बुद्ध का महापरिनिर्वाण भी अजातशत्रु के समय हुआ था। अच्छा, अजातशत्रु ने किन किन राज्यों को मगध मगध में मिलाया? तो काशी और लिच्छवी को पूछा जाता है क्वेश्चन में। और ये भी पूछा जाता है कि अजातशत्रु के मंत्री का क्या नाम है? वर्षकार।
अजातशत्रु ने ही रथ मूसल तथा महाशिलाकंटक हथियारों का इस्तेमाल किया था जब इसने वज्जी को जीता था, जब इसके साथ वज, जब इसका वज्जी के साथ युद्ध हुआ था तो वर्षकार की सहायता से ही इसने वज्जी पर विजय प्राप्त की थी। वज्जी या वैशाली एक ही बात होता है। नेक्स्ट आते हैं उदयन। उदयन ने पाटलिग्राम को अपनी राजधानी बनाया जो गंगा व सोन नदियों के बीच था। उदयन भी बिंबिसार हर्यक वंश से ही रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ? Option A Ajatashatru, option B Kalashoka, option C Ashoka, option D Kanishka. तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी कालाशोक। ये शिशुनाग का उत्तराधिकारी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया? ऑप्शन ए मौर्य के द्वारा, ऑप्शन बी नंद के द्वारा, ऑप्शन सी गुप्त के द्वारा, ऑप्शन डी लिच्छवी के द्वारा। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? लिच्छवी। तो उसका सही जवाब यही हो जाएगा, लिच्छवी के द्वारा पहला गणतंत्र वैशाली में स्थापित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए साथियों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।